ग्रीव साध साध सब नेक हैं आप आपनी ठोरे जो सत लोक ले जावेंगे वो साधू कोई औरे पिर क्या है इस इस काल ने पांस में जहे के अंदर फिर अपनी ठांग अडाई है गीता ग्यान दाता ने उसमें इसने बताया है कि ऐसा आसन हो ना गणाउंचा हो ना नीचा हो एकांस सथान हो ना नाक के अग द्यहान लगावे और ऐसे बगती करें ये वेद ग्यान नहीं है ये इसका अपना मत है गीता जी के अंदर दो तरह का ग्यान है एक तो वेद ग्यान है और फिर दूसरा इसने अपना मत उसमें डाला है तो अब यदि हम इस पांस में ज्याए वाले क्रियाओं को सही मानने तो तीसरे वाले खराब गलत होगी जिसमें नहीं होगा तो एक जगह बैठका करम सिन्यसी होगा तो तेरा नर्वा कैसे चलेगा इसलिए तो युद भी कर सिमन भी कर काम भी कर बग्ती भी कर ये तो वेद ग्यान है ये सही ग्यान है क्योंकि ये जुर्वेदत जहे नंबर चालिस के मंतर नंबर पंदरा में कहा है कि वायू अनिलम अत इदम बसमानतम सरीरम ओम कर्टू समर किलबे समर कर्टूम समर ओम नाम काजाप काम करते करते सिमन करो विशेस कसक के साथ सिमन करो सरधा के साथ और अपने मन उस जीवन का मूल करते हो जानके सिमन करो तब बसमानतम सरीरम अमरतम आपका जब सरीर छूटेगा आपका जब सरीर अन्त होगा उससे में आपको जो ओम नाम से अमरतव प्राप्त होना है वो उससे ही प्राप्त होगा जितना आप उससे अमर हो सकते हो जैसे ओम नाम के जाप का सादक ब्रहम लोक में जाता है क्योंकि ये ब्रहम की सादना है और ब्रहम लोक में जाने के बाद भी फिर ये वापस आता है तो जितना समय इसका उस ओम के भगती की कमाई से होगा उतना समय ये महा सुरग में बिरम लोक में वहाँ पर इसे नकली सत लोग, अलख लोग, अगम लोग, नामी लोग बना रखे हैं तो वहाँ ये प्राणी अपना उतने समय तक ये जनम मर्तू से बच जाता है लेकिन फिर भी जनम मर्तू होती है, करने का भाव ये है के स्रीमद भगवत गीता अध्याय नमर आठ के सलोक नमर तेरा में ये गीता ग्यान दाता वेद ग्यान बता रहा है के मुझ बिर्म का एक ओम मंत्र है, एक ओम अक्सर है बस, nothing else इसका उचार्ण करता हुआ, जो शरीर छोड़ कर जाता है वो मेरे वाली इस ओम से मिलने वाली परमगती को प्राप्त होता है साथ में जाय के अठ हर में सलोक में कहा कि अर्जुन ये उद्दार आत्माएं, ग्यानी आत्माएं तो उद्दार लेकिन इनको ततोदर्सी संद ना मिलने से, ये मेरे वाली गटिया मेरे वाली अनूतम गती मेही आसरीत है क्योंकि ओम नाम के जाब से ब्रम लोक प्राप्ती होती है और ये ब्रम की साधना की प्रम गती है ब्रम लोक प्राप्ती और वहां गए पराणी भी फिर जनम मर्त्यों आते है ईसे सिध्ध है कि ओम नाम का जाब करने वाले जो ब्रम पुजारी है उनकी भी जनम मर्त्यों और इनके वगवान की भी जनम मर्त्यों सदा बनी रहती है तो जब तक जनम मरती होगा जीव शुकी नहीं हो सकता अपने नजदी की नाम दिख्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें मुझे नजदी के लिए मुझे के लिए संपर्क करने के लिए संपर्क करें